संग को शीशे से टकराने चले संग को शीशे से टकराने चले शेख जी रिंदों को समझाने चले नाजरीन मुशायरों की मजलिसों का इनिखाद जब भी होता है सामईन और नाजरीन की उर्दू से उल्फत निखर जाती है माई चानल बेंगलूरू अफसोस का इजहार करता है कि मौजूदा नसलों में जबान उर्दू के खदरदान बहुत ही कम मिलेंगे अपनी मादरी जबान की बखा के लिए अपने बच्चों को उर्दू की तालीम देनी पड़ेगी वरना दुश्मनाने उर्दू के चलते हमारी ये प्यारी जबान तारीख के पन्नों में कहीं गुम न हो जाए तो मुशारिक की आज की करीमे जनाब जमील अक्तर बनारसी अपना खुबसूरत कलाम पेश कर रहे हैं समात फर्माए कि तो बाए हम प्याव सांग्स कर रहे हैं संग को शिषी से सिटक राने चले शेख की रिंदों को समझाने चले शेख की रिंदों को समझाने चले बस यूही कुछ कह के मैं चुप हो रहा देरी तक यारों में अफसाने चले तक यारों में अफसाने चले और तक अमचला बड़ा जगेगा जब कभी उन्हें के गेसों समय जाएंगे जब कभी उन्हें के गेसों समय जाएंगे खौब सारे जुन के बिखर जाएंगे जब कभी उन्हें के गेसों समय जाएंगे खौब सारे जुन के बिखर जाएंगे खौब कर रास्ते में बिखर जाएंगे खौब कर रास्ते में बिखर जाएंगे घर कहां है के हम अपने घर जाएंगे खौब कर रास्ते में बिखर जाएंगे क्या जबर थी के ऐसा भी मोडा आएगा क्या जबर थी के ऐसा भी मोडा आएगा वो तहर जाएगे हम गुजर जाएगे क्या जबर थी के ऐसा भी मोडा आएगा वो तहर जाएगे हम गुजर जाएगे हम सुना दे जो रूता दे शाम अलम हम सुना दे जो रूता दे शाम अलम सब के दाम सितारों सिभर जाएगे हम गुजर जो रूता दे शाम अलम सब के दाम सितारों सिभर जाएगे हम गुजर जो रूता दे शाम अलम सिख्रे दुश्मन नहीं काने पे इस तर से हम सिख्रे दुश्मन नहीं काने इस तर से हम सिख्रे दुश्मन नहीं काने इस तर से हम दो सिख्रे दुश्मन नहीं काने इस तर से हम क्या वफा दाल उनको कहा जाएगा क्या वफा दाल उनको कहा जाएगा उटके एक तर से दो दर्बा दर्या देंगे क्या वफा दाल उनको कहा जाएगा तो ये थी हमारी कुल हिन मुशायरे की ग्यारवी कड़ी एक और शायर के कलाम से मुस्तफीज होने के लिए बने रहे माई चानल बेंगलूरू पर थांक यू शुक्रिया धन्यवाद अगलू